आपसी दोस्त ध्यान से समझिए आप लोग जो भी काम कर रहे हैं आप लोग जो भी काम कर रहे हैं आप नौकरी कर रहे हैं दुकान कर रहे हैं खेती कर रहे हैं उस काम के साथ साथ अगर आप पार्ट टाइम में SLEPS Wellness अगर 1 गंटे या 2 गंटे निकाल करे डेली डेली करते हो तो अपटे का अगर आप 1,000 रुपे वी कमाते हैं तो महीने में 4 अपटे होते हैं तो 4 अपटे में आपने कमाई 4,000 रुपे तो जो आपकी सेल्ली या आपकी जो कमाई है पहले से 20,000 रुपे थी और उन 20,000 रुपे में अगर आपके 4,000 रुपे और एड हो जाते हैं तो आपकी इंकम हो जाती है पहले महीने में 24,000 रुपे और आप हर अपते अगर एक साल में 52 वीक होते हैं अगर एक साल में आप हर अपते एक एक हजार रुपे भी पार्ट टाइम से में ऐसली पेस से घर बैटके अपने दोस्तों को ऐसली पेस के प्रोड़ट के जानकरी देके ऐसली पेस की सावन के बारे में ऐसली पेस के तेल के एसली पेस्वेलनेस के हैंड वॉस के बारे में, एसली पेस्वेलनेस के डाइवडों के बारे में, या किसी भी प्रोड़ेट के बारे में, चाय की पत्ती के बारे में, पेश्ट के बारे में, किसी को भी बताते हैं, और कोई आपके कहने से प्रोड़ेट करीद लेता है, तो अगर वो वेक्ति आपके साथ जोईन हो जाता है जोईन होने के बाद आप हपते का जार रुपे भी कमाते हैं तो मेरे भाई आपने साल में कमाई बावन अजार रुपे जो आप ओल लेडी बीस पीस अजार रुपे महीने कमा रहे हैं उसमें अगर आपके बावन अजार रु करते हैं तो आपकी जो इंकम है वो ही है अगर आप साथ में कर लेते हैं तो आपकी एक extra earning बढ़ जाती है इस धरती पे जितने भी सफल लोग हैं वो एक काम के साथ साथ कई और काम भी करते हैं अमीर आदमी अमीर इसलिए बनता है क्योंकि वो अपने बिजनिस बढ़ाता है और गरीव आदमी इसलिए जीवनवर गरीव रहता है वो एक ही काम के उपर जीवनवर डिपेंड रहता है कि मैं यहाई से बड़ा काम करूँगा मैं इसी नोकरी से बड़ा बन जाऊँगा मैं इसी दुकान से बड़ा बन जाऊँगा मैं इसी खेती से बड़ा बन जाऊँगा मैं इस भैसो को पाल के बड़ा बन जाऊँगा दोस्तन नहीं होगा जमाना बदल चुका है जमाना नेक्ट्रक मार्केटिंग का है तो आपको ध्यान से समझना पड़ेगा अब दोर बदल चुका है मेरे भाई आप जो काम कर रहे हैं उस काम के सासत पाट टाइम करिए मत करिए फुल टाइम आप नौकरी करें नौकरी करिए डेली का इगंटे निकाल के काम करिए डेली का इगंटे निकाल के बैस डेली का इगंटे निकालते रही है और आप काम करते रही है तो जो महंगाई बढ़ रही है आप लोगों को लग रहा कि महंगाई बढ़ रही है तो दोस्तों मैं आपको बता दू प्रॉलम है आपके घरों में जो समस्या चल रही है बच्चों की डिमांड है पूरी नहीं कर पा रहे हो ठीक है आपके फादर की डिमांड है आपके मदर की डिमांड है जो आप पूरी नहीं कर पा रहे हो वो इसलिए नहीं कर पा रहे हो क्योंकि आपकी इंकम सेम है घर की जर आपके नेटप्रॉक को यूच करएंगे फिर उसके ब क्या होगा उसके बाद आपकी इक इंकम सोर्स बढ़ जाएगा और जिसके पाद यतना ज्यादा सूर्स होता है उसके तैना ईंट्र भ़़े लेवील पर जाता है तो दोस्तों आज के बाद एक mission मनाईए चाहे कुछ भी हो जाए एक extra income हमारी life में add हो जानी चाहिए